Hello everyone, today we'll gonna talk about Israel'sMassive inflatable missile detector system. Israel ने मैसिव इंफ्लेटेबल मिसाइल डिटेक्टर सिस्टम का परीक्षण शुरू किया है जो ऊंचाई पर लंबी दूरी से आ रहे खतरे का पता लगा सकता है। इजराइल के पास पहले से ही जटिल मिसाइल रक्षा प्रणाली, जिसको अपन Iron Dome air defence system कहते हैं, है, जिसका सफलतापूर्वक इस्तेमाल उन्होंने इस साल 11 दिन के गाजा पट्टी के युद्ध में किया था। हाई अवैलबिलिटी एयरोस्टेट सिस्टम विशाल विमान या जेपलिन एक प्रकार का हवाई जहाज जो हल्की गैस से उड़ता है की तरह दिखता है। इसकी बाहरी अपीयरेंस के बारे में भी बात कर रहे हैं, या आप देख सकते हैं कि इस, इसके बारे में भी बात कर रहा है। इजरायली रक्षा मंत्रालय ने बताया कि यह दुनिया के अपनी तरह के सबसे बड़े डिफेंस प्रणालियों में से एक है। Iron Dome की अपन बात करें तो यह एक छोटी दूरी का ज़मीन से हवा में मार करने वाला एयर डिफेंस सिस्टम है, जिसमें एक रडार है, तामिर इंस्पेक्टर मिसाइल शामिल है जो इजराइल पर हमला करने वाली मिसाइलों या रॉकेटों को ट्रैक करके उन्हें बेअसर कर सकता है। इस इमेज से अपन इसकी जो कार्य प्रणाली है उसको अपन जो वर्किंग किस तरह वर्क करता है उसको समझ सकते हैं। इस तरह से जब दुश्मन मिसाइल फायर करता है तो रडार सिस्टम जो रॉकेट को डिटेक्ट करता है उसके पाथ को ट्रैक करता है और कंट्रोल सिस्टम जो इसके इम्पैक्ट पॉइंट कहाँ पे ये इम्पैक्ट कर सकता है उसको एनालाइज करता है, एस्टिमेट करता है। फिर लॉन्चर है वो मिसाइल को प्रोजेक्टाइल मोशन में लॉन्च करता है और सीमा के बाहर ही उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, इसीलिए इसको आयरन डोम शील्ड कहते हैं। इसका उपयोग रॉकेट, तोप, मोर्टार के साथ साथ विमान, हेलीकॉप्टर, मानव रहित हवाई वाहनों का प्रतिरोध करने के लिए किया जा सकता है। यह सभी दिन रात सभी मौसमों में कार्य करने में सक्षम है। इसे राज्य द्वारा संचालित राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम और इजराइल एरो स्पेस इंडस्ट्री के द्वारा विकसित किया गया है। इसे वर्ष 2011 में तैनात किया गया था। राफेल इसकी सफलता का 90% से अधिक होने का दावा करती है। इसमें 2000 से अधिक इंस्ट्रक्शंस हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये सारा ये इसकी रियल है, जो आयरन डोम है उसकी रियल इमेज है। जब गाजा पट्टी का जो युद्ध चल रहा था 11 दिन वाला, उस टाइम का रियल इमेज है ये। किस तरह उन्होंने बाहरी जो मिसाइल्स आ रही थी, अटैकिंग मिसाइल्स, उनको डिस्ट्रॉय किया था। सो, ये था इजराइल के massive inflatable missile detector system और आयरन डोम के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.